Hello everyone, welcome to today's video, welcome to मंत्रालय वाले भैया। एज वी ऑल नो कि अपने पास सिर्फ अब फिफ्टीन डेज़ बचे हैं, सिर्फ पंद्रह दिन, और इसमें आपको जितना जो इतने दिन से आप एकदम तैयारी कर रहे थे, एकदम वार मोड में थे, तो अब उसका लास्ट डेज़ आ गए हैं। तो अब आपको ऐसी गलती ना कर दें जो आपको नहीं करनी चाहिए थी। तो उन्हीं सबको लेके मैं ये वीडियो लेके आया हूँ और बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है आपके लिए स्किल टेस्ट के लिए। अगर आपने इसको देखा, मैं गारंटी दे रहा हूँ अगर आपकी स्पीड अभी अगर ठीक ठाक भी है तब भी आप स्किल को क्वालिफाई करके आएंगे। आपको करना क्या है, करना सिर्फ इतना है कि सबसे पहले आप शब्द चिन्ह की बहुत अच्छी तरीके से प्रैक्टिस कर लेंगे। अब शब्द चिन्ह की प्रैक्टिस मैं क्यों कह रहा हूँ उस पर भी डिस्कशन करेंगे अभी। सबसे पहले आपकी बुक में जो शब्द चिन्ह दे रखे हैं उनको आप देखिए। शब्द चिन्ह का क्या है, कोई भी मैटर आप उठा लीजिए, सिक्सटी परसेंट आपका शब्द चिन्ह होते हैं, ठीक है। आप कभी भी देख लीजिए। और स्पेशली अगर एसएससी की बात करें तो एसएससी में तो बहुत ही ज़्यादा, इसको आप सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव भी कर सकते हैं, क्योंकि एसएससी का जो मैटर रहता है बहुत ज़्यादा टफ नहीं रहता, आपका पार्लियामेंट्री टाइप का मैटर रहता है। हालांकि ऐसा ही आएगा, मैं नहीं कह रहा हूँ, बट मोस्ट प्रॉबेबली वैसा ही आना चाहिए, बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं होने वाले। तो अगर आप शब्द चिन्ह की प्रैक्टिस अच्छे से कर लेते हैं, मैं गारंटी दे रहा हूँ आपका स्किल टेस्ट नहीं फेल होने वाला। उसका एक और भी रीज़न है, देखिए एसएससी में गलतियाँ आपके घर पे जितनी भी आ रही हैं वहाँ पर उससे कम ही आएंगी। जैसे कहते हैं ना कि जितना भी मार्क्स अपने मॉक टेस्ट में आप स्कोर कर रहे हैं उससे अच्छा करके आएंगे। तो उसी तरीके से आप घर पे जितनी भी आपकी एरर आ रही है वहाँ पर एरर आपकी यहाँ से कम ही आएगी, क्योंकि एसएससी का जो एरर काउंट करने का तरीका है वो बहुत ही अच्छा है। तो शब्द चिन्हों को आप बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करेंगे, जितना अच्छे तरीके से हो सकता है इसकी प्रैक्टिस करिए। सेकेंड बात करें अगर रामधारी गुप्ता की, तो रामधारी गुप्ता की practice most important for SSC, क्योंकि देखिए एसएससी के लिए रामधारी गुप्ता क्यों इम्पोर्टेंट बोली जाती है, क्योंकि आपकी जो डिक्टेशन आई है अभी लास्ट कुछ ईयर में, तो उनमें ऐसा कहा गया कि वो रामधारी गुप्ता से दी गई थी, बट क्या एग्जैक्टली वो रामधारी से थी, मैं श्योर नहीं कह सकता, ठीक है। कई बार क्या होता है, हाँ हो भी सकती है, लेकिन एक्चुअल में होता क्या है, अगर हिंदी में अगर हिंदी में किसी चीज़ को आप ग्रामोद्योग लिखते हैं तो एसएससी क्या उसको कुछ और बोल सकती है? नहीं बोल सकती ना। तो सिंपल सी बात है कि वर्ड्स इंपॉर्टेंट है, ना कि डिक्टेशन। अगर आपको वर्ड्स लिखने आते हैं, अगर आपको राष्ट्र सभापति महोदय लिखने आ रहा है तो वो कितनी भी तेज़ बोलें आप लिख लेंगे, लेकिन वहीं पे अगर कुछ अजीब सा बोल दें तो आप शायद फंस जाएंगे। तो आप क्या करिए, रामधारी की जो दोनों बुक हैं उन्हें ले लीजिए। आपकी स्पीड अगर ठीक है, अगर ठीक ठाक स्पीड है, मतलब कि आपकी स्पीड अस्सी पचासी आ रही है, तो आप फर्स्ट पार्ट को जितनी अच्छी तरीके से हो सकता है उससे डिक्टेशन लेंगे।
सेकेंड पार्ट के जो टफ वर्ड्स हैं उनको आप सीख लेंगे, जैसे रूपरेखा, समाज शून्यता, भाव शून्यता, इस तरीके जो अलग वर्ड्स हैं जो बहुत कम आते हैं। चिरंजीवी, ठीक है, चिरंजीवी हालांकि कॉमन, मतलब जस्ट एक एग्जांपल बता रहा हूँ कि सेकंड पार्ट आप उठाइए और उसमें जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स दे रखे हैं एक्सरसाइज में उसे निपटा डालिए पाँच दिन के अंदर। अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करिए उन वर्ड्स की, इतना करिए। बाकी आप डिक्टेशन पार्ट वन से लिखिए अगर आपकी स्पीड अस्सी पचासी है तो ठीक है। अगर आपकी स्पीड ज़्यादा है तो आप जा सकते हैं, लेकिन I think कि अगर आपकी स्पीड 90 बन रही है या 90 प्लस है तो आपका जो स्किल टेस्ट है वो क्वालिफाई है, क्योंकि इससे ज़्यादा टफ स्किल टेस्ट, इससे ज़्यादा फ्लक्चुएशन वगैरह बहुत ज़्यादा होती नहीं है एसएससी में। तो आप कह सकते हैं कि अगर आपकी इतनी स्पीड है तो आप बेफिक्र होकर जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाली। और ये चीज़ ज़रूर करिएगा, पार्ट टू के डिफ़िकल्ट वर्ड्स पार्ट वन से डिक्टेशन लेंगे और शब्द चिन्हों की अच्छे से प्रैक्टिस कर लिया आपने, इतना कर लिया आपने। अब क्या करना है कि जो आप पार्ट वन से डिक्टेशन ले रहे हैं इसी को आप ट्रांसक्राइब कर दीजिए, एक या दो मैटर रेगुलर बेसिस पे अभी करिए, कम से कम दो मैटर अगर आप कर देंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। और अगर आप 40 मिनट में ट्रांसक्राइब कर ले रहे हैं ग्रेड डी का मैटर तो ठीक है, कोशिश करिए थोड़ा और फास्ट हो जाए, लेकिन कोई ज़रूरत बहुत ज़्यादा है नहीं, क्योंकि आपको मिलते हैं पैंसठ मिनट हिंदी वालों के लिए, तो इतना ज़्यादा कोई दिक्कत की बात है नहीं अगर आप 40 मिनट में भी कर ले रहे हैं तो। नेक्स्ट, हाँ, और दूसरी बात यह है, कई लोग कहते हैं कि खूब मैटर ट्रांसक्राइब करो, खूब अच्छे से ट्रांसक्राइब करो। हाँ ठीक है, ट्रांसक्राइब करना अच्छी बात है, करना भी चाहिए, बट आप खुद सोचिए पढ़ना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि लिखना, ट्रांसक्राइब करना। तो आंसर आएगा पढ़ना, क्योंकि अगर आपने कुछ भी लिखा है आप उसे स्पीडली पढ़ पा रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है आप उसे ट्रांसक्राइब भी कर देंगे, ठीक है। बहुत ज़्यादा स्पीड की ज़रूरत है नहीं, तो आप क्यों इतना चक्कर में पड़े हैं कि हाँ आपकी स्पीड तीस प्लस निकलनी चाहिए ट्रांसक्राइबिंग के टाइम में, ठीक है, कोई ज़रूरत नहीं है। अगर पच्चीस भी निकलते हैं बहुत आराम से आपका जो स्किल टेस्ट है वो क्वालिफाई हो जाएगा। इसलिए बहुत ज़्यादा स्पीड के पीछे मत भागिए, आराम से टाइप करिए। आपका वैसे भी वहाँ पे इतना टाइम रहता है कि आपका आराम से मैटर टाइप हो ही जाता है अगर आपने अच्छे से लिख लिया है तो। क्योंकि देखिए ट्रांसक्राइब के टाइम लोग कहते हैं कि खूब अच्छे से टाइपिंग करिए, लेकिन मैं कहता हूँ जितनी अच्छी आपकी शॉर्ट हैंड होगी उतने अच्छे तरीके से आप उसको पढ़ेंगे और उतनी ही स्पीड से आप उसको ट्रांसक्राइब कर पाएंगे। तो अपनी शॉर्ट हैंड को अच्छी तरीके से पढ़ना, अच्छी स्पीड से पढ़ना, इस पर ज़्यादा वर्क करना है, बजाय कि आप ट्रांसक्राइब। हाँ ठीक है, वो भी कंपलसरी है क्योंकि एटलीस्ट आपका वही मॉक वहाँ पर वही लगने वाला है, टेस्ट आपका उसी तरीके से होने वाला है, तो आपको एटलीस्ट मैटर को ट्रांसक्राइब करना चाहिए, but I think two is enough, ठीक है। अब क्या नहीं करना है उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले अब ये वाला डाउट छोड़ दो कि सर पेन से करें या पेंसिल से करें। पेन पेंसिल में कुछ नहीं रखा है, आप जिससे करते आए हैं इतने दिनों तक उसी से आप करेंगे। तो पेन से अगर करते आए हैं तो पेन से करिए, पेंसिल से करते आए हैं तो पेंसिल से करिए। मुझे कुछ ऐसा नहीं लगता है कि हाँ पेन से अच्छा है पेंसिल से अच्छा है। मुझे पर्टिकुलरली अपने लिए मैं पेंसिल पेन से ही यूज करता हूँ हमेशा से ही। मैंने थोड़े दिन सीखने के बाद मैंने पेन से ही लिखा, तो मुझे पेन ज़्यादा ठीक लगता है।
अब स्पीड बढ़ाने की बहुत ज़्यादा कोशिश ना करें। अगर आप सी में हैं तो अगर आपकी स्पीड 105 टू 1010 इतनी है, और अगर आप डी में हैं तो आपकी स्पीड 85 टू 90। श्योर हो जाइए आपका स्किल टेस्ट निकल रहा है, मोहल्ले में मिठाइयाँ बांट दीजिए, ठीक है। क्योंकि इतनी स्पीड पर एसएससी में बहुत अच्छा, बहुत प्यारी तरीके से बोला जाता है, बहुत ज़्यादा हड़बड़ी नहीं रहती, बहुत शांति, एकदम पूरा रूम बंद होगा आपका, एकदम फ़ैन तक बंद कर दिए जाते हैं। लोग कहते हैं कि हाँ देखिए वो जो रिकॉर्डिंग हो रही है वो भी एक इंसान ही कर रहा है, तो कुछ दिक्कतें हो सकती हैं, कुछ वर्ड्स में साउंड मिस कर सकता है, लेकिन आपका जो ओवरऑल है वो बहुत अच्छा ऑरा क्रिएट करके देता है एसएससी आपको डिक्टेशन लिखने के लिए। कोई दिक्कत नहीं होती, आराम से जाइए, प्यार से एकदम मक्खन की तरह डिक्टेशन बोला जाता है। मैटर में बहुत बिखराव ना करें। मैंने आपसे कहा कि आप अब बस पार्ट वन और पार्ट टू की जितनी ज़्यादा हो सकता है प्रैक्टिस करिए। इधर इससे भी कर लें, संपादकी भी कर लें, लीगल भी कर लें, ये भी कर लें, निबंध भी कर लें, साहित्य भी कर लें, कुछ नहीं होने वाला इसका, ठीक है। तो कोशिश करिए मैटर में बिखराव ना हो बहुत ज़्यादा, पर्टिकुलरली एक दो बुक हैं उन्हीं से आप अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करिए। नई आउटलाइन को ना बनाइए, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं देखता हूँ कि लास्ट टाइम में किसी ने बता दिया कि इस आउटलाइन को बना लो, ये बहुत अच्छी है, ये बहुत शॉर्ट में है। सपोज that आप लिखते हैं हानिकारक इस तरह से, हा नी का र क, ठीक है, और किसी ने कह दिया हानिकारक को ऐसे लिख दो, हानिकारक, तो आप इस पे चले जाएंगे, लेकिन आपको इस पे नहीं जाना है, बिल्कुल नहीं जाना है। आप जिस तरीके से लिखते आए हैं उसी तरीके से आपको बनाना है। अब सपोज that सार्वजनिक आप ऐसे लिख रहे हैं, सार्वजनिक, ठीक है, हालांकि इतना लंबा कोई नहीं लिखता होगा, और किसी ने कह दिया कि सार्वजनिक लिखने के लिए आपको सिर्फ सार्वजनिक ऐसे लिख देना है, तो इस पर अब आपको नहीं जाना है, बिल्कुल नहीं जाना है। आपकी जो आउटलाइन है चाहे वो थोड़ी बड़ी ही सही, लेकिन उसी को प्रेफर करेंगे, नई आउटलाइन पे नहीं जाना है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट है, हाँ ये सबसे इम्पोर्टेंट है, बहुत ज़्यादा कट ऑफ की वीडियोस से दूर रहें भैया प्लीज़। मैं कहता हूँ अगर सिलेक्शन चाहिए तो दूर हो जाओ। देखो यूट्यूबर्स का क्या है, उन्हें तो बस व्यूज़ चाहिए, क्योंकि उन्हें तो चैनल ग्रो करना है, और चैनल ग्रो करने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि कट ऑफ की वीडियो बनाते डाओ डेली, कि अब फाइनल आंसर की आ गई, अब कितना कट ऑफ जाएगा, अब स्किल टेस्ट हो गया आपके, हाँ ठीक है स्किल के बाद बनाओ तब भी थोड़ा समझ में आता है यार कि हाँ आपने मैटर एटलीस्ट देख लिया है कि किस लेवल का मैटर आया है, तो उस बेसिस पे बना रहा हूँ। बट वही चीज़ आंसर की मैं आंसर की के बाद अब इतनी कट ऑफ जाएगी, आंसर फाइनल आंसर की के बाद अब इतनी कट ऑफ जाएगी, इसके बाद फिर जब रिजल्ट आएगा तब किसी का कुछ नहीं से निकलता है। तो इस सब चीज़ों से दूर रहें। आपकी डेस्टिनी में अगर जॉब नहीं लिखा होगा तो नहीं मिलने वाला, और अगर मिला होगा, अगर आपने मेहनत की है तो बिल्कुल गॉड आपका उस गॉड आपको उसका गिफ्ट ज़रूर देंगे। बिल्कुल ईश्वर पे विश्वास रखिए।
इसलिए ये कट ऑफ की वीडियोस से दूर हो जाइए। और सपोज़ दैट आप कट ऑफ की वीडियोस देखते रहें और अंत में जिस दिन स्किल टेस्ट, अब तो स्किल का खैर रिजल्ट आएगा नहीं, और जिस दिन लास्ट में रिजल्ट आया आपका जो नेम है वो वहाँ पर है ही नहीं, मतलब आपने स्किल ही नहीं क्वालिफाई किया। इसका मतलब कि आपका स्किल ही नहीं क्वालिफाई हुआ। आपके मार्क्स हैं सपोज दैट 140 मार्क्स हैं, श्योर सिलेक्शन है, लेकिन आपका स्किल ही नहीं क्वालिफाई हुआ। क्यों? क्योंकि आप तो वीडियो जब आपको प्रैक्टिस करनी थी तब तो आप कट ऑफ की वीडियोस देखने में बिजी थे। तो इसलिए इस तरीके से वीडियोस से दूर रहें। और सबसे important request at the end में करना चाहता हूँ आप लोगों से कि अगर आपको लगता है कि इस चैनल का कंटेंट जेन्यून है, एक ऐसा चैनल है जो आपको हेल्प कर सकता है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और अगर वीडियो बेकार लगता है तो वीडियो को डिसलाइक करिए। Thank you so much.